आपको इन सांसरों के बारे में भी जानना चाहिए जो जेल में बंद दो सांसर हैं यानि कि जेल में रहते हुए भी इन्होंने चुनाव जीता है जेल में रहते हुए भी जीत जाना ये अमरत पाल सिंग ने चुनाव में कर दिखाया साथी साथ जो दूसरे यहाँ पर आते हैं नेता वो राशिद इंजीनियर हैं वो भी चुनाव जीत गए हैं जम्मु कश्मीर के 12 मुला सीट से यहाँ पर जम्मु कश्मीर नेशनल कॉंफरेंस के उमर अब्दुल्ला को पूरे 2 लाग से जारा वोटों से हराया है जीत का जो अंतर इन दोनों नेताओं का आप देख रहे हैं अमरत पाल सिंग 1 लाग 90 अजार वोटों से जीते यहाँ पर हरादिया उन्होंने कॉंग्रस के कुल्वीर सिंग को वो भी पंजाब की खंडूर साहिब सीट से और यहाँ जम्मु कश्मीर 12 मुला सीट यहाँ पर लोगोंने बड़ जड़ कर वोटिंग में इससा लिया रेकॉर्ड वोटिंग की लेकिन यहाँ जम्मु कश्मीर नैशनल कॉंफरंस के उमर अब्दुल्ला को दो लाग से भी ज्यादा वोटों से हराया है राशिद इंजीनियर ने और जो सबसे बड़ी बात है वो यह कि दोनों ही जो नेटा हैं जो कि अब सांसर बन चुके हैं यह जेल में रहते हुए इन चुनावों को जीते हैं लेकिन इन सब के साथ ही आठारवी लोग सभा के सर्थर पर निगाही रहने वाली हैं इसलिए भी क्योंकि लगातार देश में तीसरी बार ऐसा है कि इंडिए की सरकार बनी है और इंडिया की सरकार बनने के बाद जब लगातार प्रदानमच्टी नरेन मोधी तीसरी बार पी-म के तौर पर चुटकर आ गए हैं ऐसे में इस सत्र में कौन-कौन से वो बुद्धे हैं क्योंकि इंडिया एलाइंस यानि कि जो विपक्ष है वो पहले से मजबूत इस सिटी में यहाँ पर नजर आ रहा है और इस मजबूत इस सिटी में किस तरीके से अपनी बाते रखेगा वो आपके लिए जानना जरूरी है देखें जो सोलवी और सत्रवी लोग सभा रही इधर की साइड सोलवी और सत्रवी जो लोग सभा रही उसमें नेता प्रतिपक्ष का पद खाली रहा अब ऐसे में जो अठारवी लोग सभा है उसमें सवाल इसलिए पूछे जा रहे हैं यानि कि जो उठ रहे हैं मजबूती के साथ क्यूंकि राहुल गांधी नेता प्रतिपक्ष के तौर पर सामनी आने वाले है और ये 10 साल बाद होगा जब लोग सभा में नेता प्रतिपक्ष होगा यानि कि सरकार से सवाल पूछने के लिए बड़ी जिम्मेदारी नेता प्रतिपक्ष की होती है इससे पहले ये जो विपक्ष की तरफ से नेता प्रतिपक्ष की भूमी का निभाने की जिम्मेदारी थी, ये पद खाली था, ऐसे ये एक बड़े बदलाव भी है, बड़ा बदलाव ये भी है कि 2024 इसमें इंडिया अलाइंस बहतर तरीके से आगे बढ़ा है, हाँ बहुमत जरूर नहीं मिला, ल देश की जन्रता ने हमें सौपी है, और इसलिए हम देश को संविधान को बचाने की कोशिश भी करेंगे, और इसलिए संसर के भीतर बड़े सवाल भी पूछे जाएंगे, देखे, तस्वीरे भी विलने शुरू हो गई है, क्योंकि दस बज़े मीडिया को संबोदित भी कर करने वाले हैं, जिस तरीके से विपक्ष अपनी रणीती बना रहा है, मीटिंग्स के दौर महाँ पर चल रहे हैं, क्या कुछ अपडेट है, संसर्थ की तरफ कूच करने वाले हैं, हाथ में होगी सम्विधान की प्रतियां। अब तक एक बहुत बड़ आरोप लगता रहा है प्रधानमंति नहीं दमोधी के ऊपर में कि उन्होंने प्रेस कॉन्फरेंस नहीं किया, तो उसका भी उन्होंने इस वार जो दोजार चॉविस का लोग समा चुना हुआ तो उसमें उन्होंने प्रेस कॉन्फरेंस किया और अब ही जो वो प्रेस कॉन्फरेंस करने वाले मीडिया से बात करने वाले हैं तो उसी का एक जो काट है जो विपक्ष जो हमेशा वार करता रहा है उसका एक काट ही हो सकता है इसके बाद अगर हम बात करें जैसे विपक्ष जो है पूरा एक साथ प्रविस कर लेने वाले हैं संसड़ावन औरे उसके बाद जिस तरीके से वो एक साथ मीटिंग करेंगे पहले महात्माु गांधी किमूर्ती है वहान पे उसके बाद वह साहई सब करेंगे तो तो देखर के औरिकिन की बातों को lekar के बाथ हो सकती है इसके बात अगर आगर बात करें । perspective तरह देखते हुए बीजेपी भी अपने तरफ से त्यार है क्योंकि विपक्ष इस बार का जो लोकसभा का सीट इस बार जो हुआ है वो बहुत ही स्ट्रॉंग है विपक्ष जहां पर बहुत मजबूत दिखाई देता है जहां पर अब बीजेपी या एंडिये का एक तरफा आख जो उसको बहुत ही सोच समझ करके अब नडिये को और बीजेपी को करना परेगा इस बार के लोकसभा में बहुत ही खास बात रहा है जो डिप्टी स्पिकर की बात होती है तो 2019 से अब तक डिप्टी स्पिकर का जो पद था वो खाली था तो उसको लेकर के भी प्रविजेपी को आप स्पीकर के चुनाओं खुद से करेंगे तो कहीं ने कहीं जिस तरह के से बिपक्ष अपने हमलाबार है उसके लिए बचाओ पक्ष के लिए एंडिये भी त्यार है जो धरातल पे भी काम कर रहे हैं जिस तरह के सब्सक्राइब अधिपक्ष उत्रा हुआ है उस तरह के सब्सक्राइब करते हुए सत्र के भीतर की तस्वीरे भी सामने आएंगी एक तरफ तो इंडिया एलाइंस है जो की मीटिंग्स का दौर यहां पर चला रहा है कौन-कौन से सवाल है और कौन-कौन से बुद्धे हैं जिस पर सरकार को ग यह दर्शकों तक पहुँचाएंगे चुकि आज अठारवी लोगसभा सत्र का शुडवात हो रही है और शुडवात जब हो रही है तो बहुत से सवाल यहां पर उठे है सवाल कुछ ऐसे भी है कि 2019 के मुकाबले 40 दिन छोटा यहां पर पहला सत्र रखा गया है यहां अगर पहला सत्र जून से लेकर 26 जुलाई तक रखा गया था और यह जो अठारवी लोगसभा की जानकारी आप देख रहे हैं पिया मुदी की शपत हुई थी यहां पर 9 जून को पहला सत्र 24 जून से 3 जुलाई का यहां पर रखा गया है यानि कि पहले से 40 दिन छोटा यह पहला स सत्र रखा गया है क्योंकि यहां पर अच्छे खासे दिन थे 17 जून से 26 जुलाई का यह लंबा सत्र था लेकर उसे छोटा कर दिया किया है 40 दिन अठारवी लोगसभा में यह भी एक स्प्राटीजी का पार्ट हो सकता है शुरवात के दो दिन सांसदों की शपत में आदते आपने कहा कि प्रेस कॉन्फरेंस को लेकर विपक्ष सवाल पूछता रहा था और इसकी शुरवात ता जैसे हो जाएगी कि प्रेस कॉन्फरेंस पियमोधी करने वाले है जो मैंने सवाल पूछा वो तो था ही कि पत्रकार क्या उसमें सवाल पूछ पाएंगे आलजा कारण है कि तो इसमें कई ऐसे मामले क्योंकि आपने देखा होगा कि चुनाउं से पहले कुछ एक जो कुछ बज़त सत्र हुआ थी शुदीनों के जो बताया गया थैशन हो चुके हैं उस्सब के वज़े से भी हो सकता है यह यह वह सकता है कि जो कुछ काम काज है वो अगले से पर दिखाई दे रहा है इसका मुखितास वो समझ में अभी तक प्रेफॉर्म पर नहीं आ पाया है जो भाजपा है या इंडिये घटक डल है वो इस पर कुछ इस तरी के कोई जो बातचीत है वो नहीं हो पाई है लेकिन बता ये जा रहा है कि हो सकता है कि अगला जो सत्र हो उ चीजे रह जाती हैं इस सत्र में उस सत्र में वो उसको लेकर के आगे बढ़ा जा सकता है और जितने भी बातें हैं वहां पर पटल पर रखी जा सकती है जी